नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Ramgarh Educare में। दोस्तों, आप लोगों के लिए b.Ed का previous year question paper लेकर आया हूं दोस्तों, सेमेस्टर वन का। जी हाँ दोस्तों, ये सेमेस्टर वन का है ये previous year question और पेपर है आपका contemporary India and education. ठीक है, contemporary India and education B.Ed semester one में एक पेपर होता है दोस्तों, और ये पूरे 18 मार्क्स का रिटेन होता है, 20 मार्क्स का इंटरनल एग्ज़ाम होता है, कॉलेज द्वारा 20 मार्क्स का लिया जाता है और 80 मार्क्स का एक्सटर्नल रिटेन होता है। ठीक है, इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी रहते हैं, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग टाइम के क्वेश्चन रहते हैं। तो सभी मैं दिखाने वाला हूं और सभी क्वेश्चन के जितने भी previous year question हैं b.Ed के चारों सेमेस्टर के मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा जल्द से जल्द, और आप लोग तब तक से बने रहिए साथ में और इस video को देखिए और आप समझने का प्रयास करिए कि किस तरह के क्वेश्चन b.Ed में पूछे जाते हैं दोस्तों। और मैं सारी चीज़ें बताऊंगा आपको कि कैसे आपको एग्ज़ाम लिखना है और कैसे तैयारी करनी है b.Ed की, सारी चीज़ें बताने वाला हूं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं, ये सेशन 18-20 का क्वेश्चन है, previous year question contemporary India and education का। ठीक है, फुल मार्क्स 80 मार्क्स के, टाइम रहता है आपका 3 आवर्स रहता है। ठीक है, तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देख लेते हैं। ग्रुप ए में आप देख सकते हो, ग्रुप ए में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहते हैं, 10 क्वेश्चन रहते हैं। ठीक है, 10 क्वेश्चन में आपको दसों कंपलसरी करना रहता है, 2 मार्क्स के लिए रहते हैं। और यहाँ पर पहला क्वेश्चन देख सकते हो ए में आप, संविधान की धारा 350 में किसकी व्याख्या की गई है। जी हाँ दोस्तों, संविधान की धारा 350 में किसकी व्याख्या की गई है। यहाँ पर contemporary India and education में आपको थोड़ा सा संविधान भी पढ़ना है, जो education से रिलेटेड जो भी धाराएं हैं उनके बारे में पढ़ना होता है। तो पहला क्वेश्चन आपने देख लिया, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन आपने देखा, संविधान में ती-, धारा 350 किससे संबंधित है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन, ये मातृभाषा का विकास, स्त्री शिक्षा का विकास, धर्म नि-, निरपेक्ष शिक्षा का विकास, हिंदी का विकास। चार ऑप्शंस हैं, तो जो भी आपको सही लगे आप उसमें टिक कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पर, हिंदी का विकास की व्याख्या संविधान की किस धारा में की गई है। संविधान, हिंदी के विकास की व्याख्या संविधान की किस धारा में की गई है। आर्टिकल 350, आर्टिकल 350, आर्टिकल 350 बी या फिर आर्टिकल 337। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन सी आप देख सकते हो, स्त्री शिक्षा की व्याख्या संविधान की किस धारा में की गई है। आर्टिकल 15, आर्टिकल 17, आर्ट-, आर्टिकल 45, आर्टिकल 46। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार की व्याख्या संविधान की किस धारा में की गई है। ये आर्टिकल 350 और आर्टिकल 351।
अगले ऑप्शंस देखते हैं, आर्टिकल इक्यावन या फिर none of these. Next question है, बुनियादी शिक्षा संबंधित है महात्मा गांधी, राधा कृष्णन, अरविंद घोष, इनमें से कोई नहीं, ये तो पता होगा बुनियादी शिक्षा महात्मा गांधी से संबंधित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोठारी आयोग का गठन कब किया गया? कोठारी आयोग का गठन कब किया गया दोस्तों? हम्म उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, माध्यमिक शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? माध्यमिक शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? राधा कृष्णन, कोठारी या फिर महात्मा गांधी या फिर मुदालियर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गुणवत्तापरक शिक्षा विद्यालय में प्रदान की जाती है। पहला ऑप्शन है कक्षा के अध्ययन को जीवंत बनाकर, सुंदर विद्यालय भवन का निर्माण कर, सुंदर पुस्तकालय का निर्माण कर, सांस्कृतिक गतिविधि द्वारा। अगले क्वेश्चन की ओर, अगला क्वेश्चन है दोस्तों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमारा, डेलर कमीशन संबंधित है। डेलर कमीशन संबंधित है learning to know, learning to do, learning to be या फिर all of these. Next question है, मकतब संबंधित है। मकतब संबंधित है प्रारंभिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा या फिर उच्च शिक्षा। तो जो भी है आपको पढ़ना है सही से और आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर ग्रुप बी में हम लोग आ गए हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें से answer any five question of the following. इसमें से दोस्तों आपको आठ क्वेश्चन रहेंगे, उनमें से पाँच का आंसर करना होता है। कभी-कभी छः क्वेश्चन रहते हैं दोस्तों, उसमें से चार का करना रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेकेंड नंबर का question, explain article 46 of the Indian constitution. ठीक है, संविधान की धारा 46 की व्याख्या करना है आपको। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षा और समाज के बीच संबंध स्थापित करें। तो शिक्षा और समाज के बीच में क्या संबंध है वो बताना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान की धारा तीन सौ इक्यावन की व्याख्या करें। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्वतंत्रता पूर्वकालीन शिक्षा व्यवस्था पर प्रकाश डालें। आगे देख, देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन जो कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, शैक्षिक समानता से आप क्या समझते हैं। फिर है डेलोर, डेलोर कमीशन के महत्व की व्याख्या करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षा के सामाजिक निर्धारक के रूप में जाति एवं वर्ग की भूमिका की विवेचना करें। ठीक है, तो ये सारे थे आपके short type question. Group C में पहुंचते हैं दोस्तों लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में। यहाँ पर आपको पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकतालीस, पैंतालीस, छियालीस पर एक विस्तृत टिप्पणी लिखें।
नेक्स्ट देख सकते हैं, नारी सशक्तिकरण में शिक्षा की भूमिका का वर्णन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में आज़ादी के बाद शिक्षा के विकास का वर्णन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप देख सकते हो, आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में सहकार्यता एवं साझेदारी के योगदान पर चर्चा करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के गुण तथा सीमाओं की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 28 एवं 29 की विस्तृत व्याख्या करें। तो आपने देखा दोस्तों क्वेश्चन किस तरह के क्वेश्चन है, आपको अंदाज़ा लग ही गया कि आप मतलब किस तरह से लिख पाओगे। मैं सारी चीज़ें बताऊंगा आपको कैसे एग्ज़ाम में लिखना है। तो I hope आपको video अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।